मेरा नाम है हरिया, मैं काम करता हूँ बहुत बढ़िया, खाता हूँ खाना और रोज गाता हूँ गाना अरे यार, आज तो बहुत देर हो गई, इस खतनाग जन्मल को देख कर तो मेरे हाथ पैर ठंडे हो गए है अगर मेरे वक्त पर गाम नहीं पहुँचा, तो मालिक बहुत नाराज हो जाएंगे तभी हरिया को एक आवाज सुनाई देती है सुनिये हरे जी अरे, ये आवाज किसने दी? तभी हरिया को सामने कुछ दूर एक औरत खड़ी दिखाई देती है अरे भाई, ये आवरत अकेली इतनी रात को इस जंगल में क्या कर रही है? चल कर पूछना पड़ेगा फिर हरिया, अपनी बैल गाड़ी उस आवरत के सामने लाकर रोग देता है और उससे पूछता है अरे सुनिये, आप इतनी रात को इस खटरनाग जंगल में अकेली क्या कर रही है? तब ही वो औरत मीठी आवाज में कहती है अरे हरुजी, आप आगए, मैं कप से आपका इंतिजार कर रही थी? वैसे तो यहां से काफी लोग गुज़र चुके हैं, लेकिन मैं खास आपका इंतिजार कर रही थी अच्छा, तुम सच कह रही हो, मुझे तो यकिन नहीं हो रहा है वो क्या है न, आज तक किसी ने मुझे इतने प्यार से बात नहीं की हाँ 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 हरु जी मैं सच कह रही हूँ, अब देर मत करिये और जल्दी से मुझे मेरे घर तक छोड़ दीजी हाँ हाँ, कौन से बड़ी बात है, अभी छोड़ देता हूँ आप मेरे पीछे बैल गाड़ी में बैड जाईए और मुझे रास्ता बताते चलिए फिर वो औरत हर्या की बैल गाड़ी में बैड जाती है और हर्या बैल गाड़ी हांकता हुआ आगे चल पड़ता है फिर उस औरत की बताय हुए रास्ते पर चलते चलते हर्या बैल गाड़ी लेकर एक काली गुफा के आगे आकर रुख जाता है हर्या उस औरत से पूछता है अहां देवी जी आपका घर कहा है यहां तो एक गुफा के अलावाब और कुछ नहीं है तब ही अचानक वो औरत हवा में उड़ने लगती है देखते ही देखते उसका सुन्दर रोप एक दरावनी चुड़ैल में बदल जाता है और वो जोर जोर से हफ़ती है अरे तु तो एक डंबर का बेवकूफ दिखला तु तो बेरी असाड़ी से बेरी बातों में आ गया अरे मर गया अरे यह तु एक चुड़ैल है ए भगवान बचा ले यह तो बड़ी डरावनी दिखाए दे रही है और फिर अगले ही पल हर्या की बैल गाड़ी में रखा सारा सामान हवा में उड़ता हुआ उस काली गुफा के अंदर चला जाता है और वो चुड़ैल भी उस गुफा के अंदर जाकर कही गायब हो जाती है हर्या ये नजारा देख बुरी तरह घबरा और परिशान हो जाता है अरे ये चुड़ैल तो मेरा सारा सामान लेकर कुफा में गायब हो गई अब क्या होगा अगर में गाव खाली हाथ गया तो मालिक मेरी अच्छी ख़बर लेंगे मेरी इस बात का कोई यकीन भी नहीं करेगा फिर आखिर वही हुआ हर्या के मालिक चंपक सेट को हर्या की किसी भी बात पर रग्ती भर भी यकीन नहीं हुआ चंपक सेट को लगा हर्या जूट बोल रहा है और उसने ही लालच में आकर सारा सामान हड़प कर लिया है फिर हर्या को बेई इमान समझ कर चंपक सेट उसे काम से निकाल दीता है अगले दिन अपनी दुकान में परिशान बैठा चंपक सेट गुस्से में बड़बडाता है अरे दुकान में तो सामान बिलकुल भी नहीं है अब मुझे ही शहर जाकर सामान लाना होगा फिर वो अपनी बैल गाड़ी लेकर शहर चला जाता है शहर से सामान लेकर जब चंपक सेट बापस गाउन लौट रहा होता है तभी उसे एक आवाज सुनाई देती है चंपक जी ओ चंपक जी अरे ये तो कोई मेरा नाम लेकर मुझे पुकार रहा है फिर उस रास्ते में वही औरत खड़ी दिखाई देती है फिर क्या था हर्या की तरफ चंपक सेट भी उस औरत के पास अपनी बैल गाड़ी लेकर जाता है और वो भी उसकी चिकनी चुपडी बातों के मुझाल में फस जाता है फिर चुड़ेल उसे भी अपनी गुफा तकली जाती है और उसका सारा सामान लेकर गुफा में गायब हो जाती है पिचारा चंपक सेट लाचार होकर खाली हाथ गाउं लोटाता है फिर ये उस जंगल में रोज की बात हो जाती है जो कोई भी शेह से कुछ लेकर गाउं की तरफ लोटता वो चुड़ैल उसे बेवकुफ बनाकर उसका सारा सामान लेकर गुफा में गायब हो जाती एक दिन हरिया एक लकड हारे को उसी जंगल की तरफ जाते हुए देखता है फिर हरिया उसे रोपते हुए कहता है अरे भाई क्यों अपनी मौत को दावत दे रहे हो मेरी बात मानो आगे जंगल में मत जाओ वहाँ एक बड़ी भयानक चुड़ैल रहती है लकड हारा हरिया की बातों को नजर अंदाज करते हुए कहता है अरे भाई मुझे पहले ही बहुत देर हो चुकी है मुझे जाने दो भाई शाम तक लकडिया काट कर सहर के बाजार में बेचना है तुम अपनी ये कहानी किसी फुरसेत में बैठे इनसान को सनाओ इतना कहकर लकड हारा वहाँ से आगे जंगल की तरफ चला जाता है फिर अगले दिन गाउं के मुझे के घर के बाहर बहुत सारे लुग जमा हो जाते हैं तभी हाथ में कुलहारे लिए खड़ा लकड हारा कहता है अरे मुख्या जी अब आप ही हमें बचाइए उस जंगल वाली चुड़ेल से हमारा सारा काम तो सहे सही होता है अरे मुख्या जी उस चुड़ेल की वजह से तो मैं पूरी तरह बरबाद हो गया हूँ हम सब को मिलकर उस चुड़ेल का कोई इलाज करना पड़ेगा तभी भीड में खड़ा वीरा कहता है आप लोग चिंता मत करिये कल से वो चुड़ेल किसी को नहीं लूट पाएगी मेरे पास एक बहुत अच्छी तरकिव है तभी चंपक सेथ उसका मजाक उड़ाते हुए कहता है अरे तेरा नाम वीरा है तो क्या हुआ तुने अभी उस चुड़ेल को देखा नहीं है जा जाकर अपना काम कर बड़ा आया तब मुख्या जी कहते हैं नहीं नहीं चंपक सेथ मुझे लगता है हमें इस लड़के को एक भौका देना चाहिए फिर सभी गाउवाले मुख्या जी की बातों से सहमत हो जाते हैं और वीरा शाम को एक बैल गाड़ी में कुछ सामान लाद कर उस जंगल की और चल देता है वीरा ओ वीरा कहा जा रहा है तभी वीरा मुड की देखता है वही चुड़ेल एक औरत के रूप में खड़ी है अरे बहन जी मैं आपको ही ढूंद रहा था देखिए मैं आपके लिए क्या लाया हूँ हैं आरे वा तो खुद मेरे लिए इतना सामान लाया है तो ही अकेला गाओं में समझदार है जरा देखो मैं अभी खोलके बड़े भूरत लगी है जैसे ही चुड़ेल उस सामान पर से कपड़ा हटाती है एक भगवान शीव की तेज रोश्टी उसकी अंदर मूर्ती से निकलती है और चुड़ेल अपने असली रोप में आकर जलने लगती है अरे मैं जल रही हूँ, बचाओ, आँ बचाओ, ओम नमशना आई, बढ़ गई रहा देखते ही देखते वो चुड़ेल राख के साथ उर जाती है और सभी गाओं वाले भी वहा आ जाते है शिक्षा बुराई पे सदा अच्छाई की ही जीत होती है